दोस्तो सबसे ज़्यादा विए अधास पत रहा है 5MP का कैमरा 2019 में जिया हैं दोस्तो 5MP का कैमरा जो है क्यों 2MP से कुछ प्राइस जादा में ही आपको मिल जाते हैं फिर भी आपको 5MP की क्यूलिटी और क्लिर्टी में थोड़ा सवाल आपके मन में आ जाता है और सवाल आता है कि 5MP का कैमरा जो है क्विजन के 7B सेरीज का जो DVR है उसमें 4MP क्यूं 100 होता है ऐसी सारे सवाल है जिसका के आंसार आप लोग जानना चाते हैं और DVR का ही दोस्त नहीं है कैमरा का भी बहुत ही बड़ा रोल है बहुत एहम रोल होता है आपके पिक्चर क्वालिटी को लेके इसलिए यह बहुत जरूरी है कि आपका कैमरा भी सही हो DVR अपने कैपरिसेटी के अनुसार से वो पिक्चर जो है वो देने की कोशिस करते हैं मगर आपके कैमरे में जो वो पावर नहीं रही तो कोई फायदा ने जिया हैं जो कि समझना बहुत जरूरी है और बहुत तरह के आप पहचाने कि आखिरकारी इस मॉडल में क्या खासियत है और पांच मेगा पिक्सल में जो है आपका जो सब्से लौइस प्रैस में जो मिलता है उसे पांच मेगा पिक्सल के रियर क्योंटी नहीं समझे अप बहुत अलेलग तरह के कैमरे आते हैं जिसको आप यूज कर सक बोलते हैं ITPF यह सबसे ज़्यादा जो है सेल होने वाला है और लोग maximum इसी को purchase करते हैं इसी में जो है आपका एक और आता है आपका ITF आता है IT1 आता है IT3F आता है IT3ZF आता है यह आपका H0T series में यह 4 तरह के model है अब आपको समझना होगा कि है H0T जो है यहाँ पर सबसे बड़ा गेम है वह आपका समझना देखें बेसिकली अगर आप देखें तो सिर्फ आपका जो है दो series है पांच मेंगा पिक्सल एक है H0T और एक है H1T यह दोनों है H0T जो है वह आपका समझना लेजिए कि सबसे क्वालिटी बहतर आपको नहीं मिलेगी चाहिए वह आप कोई भी कैमरा प्रशेस कर लें मैटल बोडी और प्लास्टिक बोडी आपको बहतर क्वालिटी नहीं मिलेगी H0T में लेकिन अगर H1T लेते हैं तो वह आपको अपग्रेट क्वालिटी मिलेगी आपको इससे बहुत अलग क्वालिटी मिलेगी जैसे कि आप पहले आप C2T स्रीज आता था उसके बाद C0T हो गया यह सारी चीज होगा आप समझे अभी आपका 8 मेगा पिक्सल में जो है आपका यू 1T स्रीज आता है आपका कुछ दिन बाद उसको जो है इको बनाकर जो यू 0T हो जाएगा तो यह आपका पहले एप 3 मेगा पिक्सल में जो है एप 1T था एप 0T हो गया है एच 1T था सबसे पहले उसको जीरो टी हो गया तो इस तरह से जो है मौडल नंबर चेंज करके जो है उसको एकोनॉमिक वर्सन में जो है एक विजन वाले सेल करते हैं और आपको समझ में नहीं आता आपने 5 में पिक्सल की कैमरे को पर्शेस किया मगर आपको दिक्कती हो जाती है क्वालिटी को लिखे तो सबसे पहले जो डिफरेंस है कि डिजिटल नॉज डिडेक्शन जो होता है आप तो 3D तक भी मिल रहे हैं और उसमें आपका WDR का भी काम हो जाता है बहुत हद तक उसका DWDR जो है आपका H0T से जो बहुत हद तक अपग्रेड है कैमरे में लिखा रहता है डबे में WDR मगर WDR नहीं रहता है H0T में मगर HIT में आपको बहुत इन्हेंस क्वालिटी आपको मिलती है इसलिए आप जब भी 5 मुए पिक्सल के सिरिज को पर्चेस करने जाए तो H1T पर्चेस करें और अगर आउट्डोर में आपको पर्चेस करना है तो वहाँ पर आपको जो है मैटल बॉड़ी को प्लास्टिक बॉड़ी और F मतलब कि स्वीचेबल है वह आप एचडी सीवी आई आपका सीवी बीएस में आप चेंज कर सकते हैं पचीस सो साथ इन्टू उन्नीस सो चवालेस रिजोलूशन है 2560 इन्टू 194 जो है रिजोलूशन है आपका स्वीचेबल है IP67 की रेटिंग है वेधर प्लास्टिक बॉड़ी है एक चीज समय लिए जो बेसिक आपका है इसमें 2.8 mm का लेंस वाला कैमरा आप लेते हैं तो 55.5 डिगरी जो है आपका व्यू लेगा 3.6 mm का आपका 80 डिगरी ते व्यू लेगा और 6 mm का 57.1 डिगरी आपका जो है व्यू लेगा अगर आप ITF में जाते हैं पी हट गया तो यह मैटल बोडी होगा याद रखिएगा प्योर मैटल बोडी इसमें नहीं होता है आपका फ्र 41 डिगरी का एंगल लेता है और इसमें अगर आइटी 3ZF लेते हैं तो आइटी 3ZF मतलब की मोटोराइजड आपका हो गया 2.7 mm से लेंस को आप 13.5 mm तक जो है लेंस को जो है अपने हिसाब से आप चेंज कर सकते हैं यह कैमरा यह आपका H0T में है अगर यही चीज सेम आपक फी में जो है ITP आता है ITF आता है IT3ZF आता है लगबग सिमिलेर्टी सारे चीजों में है जो मैन डिफ्रेंस है आपका OSD मेन्व में है 3D DNR में है Digital Rs.D इसे जो quality इने सटाइट उस में है और अगर आप एक लेते हैं तो इसमें आपका जो H1T में ITMF वाला जो सीरीज है ITM वाला जो सीरीज है वो आपका pure metal body है total metal है कहीं वे ऐसा नहीं कि front आपका जो है plastic है बांकी जो है metal है तो ये अलग लग तरह के quality आ रहे हैं और मैं हमेशा recommend करूंगा अगर मेरे suggestion से आप चलते हैं और आपको लगता है कि मैं आपको suggestion दे सकता हूँ तो मेरा recommendation ये कि 5 megapixel का जब भी आप camera को purchase करें तो आप जो है H1T को purchase करें आप H0T को purchase ना करें और price अगर आपको जानना है ये सारी चीजों के बारे में ये सारी camera का price तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल में जरूर जोइन करें वहाँ पर मैं आपको सभी का price जो है मैं clear आपको में वहाँ पर बताता हूँ और आप comment जरू करें हमारे YFM security में जाकर आपको search करना होगा टेलीग्राम वहाँ पर चैनल को जोइन कर लीजिए वहाँ पर आपको price related सारे आपको जानकारी मिलेंगी और पांच मेगा पिक्सल को पूरी तरह से समझ लेजिए पांच मेगा पिक्सल उतना बैस्ट नहीं है बनिस्पत कि डो मेगा पिक्सल का आपका आई टी आई यार पी एफ है उसका उसमें एक्स आयर वाले जो सीरी जाते है आई टी सीरी जाते है वह सारी चाहीं लेजिए मैं उस पर भी वीडियो बनाऊगा हाँ आप एक काम कर सकते हैं कि आउट्डोर में आप इससे बहतर है कि कलर व्यू कैमरा को आप सेलेक्ट करें आप इसमें कलर व्यू कैमरा को आउट्डोर में लगाएं आप इस सीरीज को नहीं लगाएं कलर व्यू कैमरा को लगाएं वह ज्यादा बेस्ट होगा आपके लिए वो नाइट वीजन भी कलर लेगा और वह आपको एक अच्छा एक्स्पिरियंस भी देगा कुछ सीखने को कोई मिलेगार कस्टमर भी आपसे खुस होंगे उमिद करता हूँ कि यह वीडियो आपको समझने में बहुत मद्द करेगी कि पांच मगया पिक्सल के कौन से कैमरे को आप पर्चेस करें चैनल को सब्सक्राइब जो कर देजिए वीडियो को लाइक जो कर देजेगा धन्यू